दो दोस्त जैक और निक एक छोटे से गाँव में रहते थे। वे सबसे अच्छे दोस्त थे और अपना सारा समय एक साथ बिताते थे। वे एक साथ स्कूल जाते, एक साथ खेलते, एक साथ खाना खाते और बाकी सब कुछ एक साथ करते। एक दिन जैक ने एक नई मशीन के बारे में सुना जो किसी भी पदार्थ को सोने में बदल सकती है। वह लालची हो गया और उसने मशीन खरीदने का फैसला किया। निक ने उसे रोकने की कोशिश की, लेकिन जैक ने सुनने से इनकार कर दिया। जैक ने कड़ी मेहनत की और जल्द ही मशीन खरीदने में कामयाब हो गया। उसने इसका उपयोग सभी प्रकार की सामग्रियों को सोने में बदलने के लिए किया और जल्दी ही अमीर बन गया। हालाँकि वह अपनी नई मिली संपत्ति के प्रति इतना जुनूनी हो गया कि वह निक के साथ अपनी दोस्ती के बारे में भूल गया। एक दिन जैक ने निक को अपनी संपत्ति दिखाने के लिए आमंत्रित किया। निक जैक के लिए खुश था, लेकिन इस बात से दुखी भी था कि उनका दोस्त उसकी दोस्ती के बारे में भूल गया था। जैक ने देखा कि निक को कैसा महसूस हुआ और उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। उसे दोषी और शर्मिंदा महसूस हुआ। जैक को एहसास हुआ कि सच्चा धन दोस्तों और परिवार में है, न कि भौतिक संपत्ति में। उसने निक से माफी मांगी और वादा किया कि वे अपनी दोस्ती की कीमत फिर कभी नहीं भूलेंगे। इसके बाद से जैक और निक की दोस्ती और मजबूत हो गई। उसने सीखा कि सच्ची दौलत यह नहीं है कि उसके पास कितना पैसा है, बल्कि यह उस प्यार और देखभाल के बारे में है जो आप अपने दोस्तों और परिवार के साथ साझा करते हैं। वे एक दूसरे का समर्थन करते रहे, अपने सुख दुख साझा करते रहे। उन्हें अपनी दोस्ती में सच्ची खुशी मिली और वे हमेशा खुश रहे।